नमस्कार दोस्तों, दीपावली पर्व की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मैं सी Anoop Bhatia आज आपके साथ एक छोटा सा डिस्कशन करने जा रहा हूं। What is new tax relief for home buyers and developers. So जैसा आपकी नॉलेज में है कि माननीय वित्त मंत्री महोदया ने कल यानी 12 नवंबर को अपनी एक घोषणा में ये बोला कि होम बायर्स के लिए और डेवलपर्स के लिए हम कुछ रिलीफ मेजर लेकर के आ रहे हैं, तो उनमें से इनकम टैक्स से रिलेटेड ये रिलीफ मेजर क्या है, उसी पर एक छोटी सी चर्चा आज के इस वीडियो के थ्रू आपके साथ करने जा रहा हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के कवरेज क्या है, क्या-क्या मुख्य बिंदु हैं, what is the new rule and its purpose, नया रूल क्या है, इसके पर्पस क्या है, हाउ इट वर्क्स, ये कैसे काम करेगा, हु विल बी बेनिफिटेड, इसका लाभ किसको पहुंचेगा, and what are the important conditions. ये चार बिंदु लेकर के मैं आपके साथ इसी वीडियो में आगे बढ़ता हूं। अब सबसे पहली बात दोस्तों, what is the new rule and its purpose. Basically भारत सरकार ये मानती है कि रियल एस्टेट की बहुत सारी इन्वेंट्री बिल्डर्स के पास इकट्ठी है और उस इन्वेंट्री को बेचने में एक हर्डल ये भी है कि अगर मार्केट वैल्यू किसी पर्टिकुलर प्रॉपर्टी की stamp duty वैल्यू या जिसे हम सर्किल रेट भी कहते हैं, जो हम रजिस्ट्री कराते समय जिसके ऊपर लोकल गवर्नमेंट को यानी स्टेट गवर्नमेंट को stamp duty देते हैं, अगर market value stamp duty rate से कम है तो कहीं ना कहीं इनकम टैक्स के रिपरकशंस अराइज होते हैं, यानी इनकम टैक्स के परिणाम बिल्डर को और बायर को दोनों को फेस करने पड़ते हैं। तो यहां सर भारत सरकार ये मंशा लेकर के आई है कि हम इनकम tax relief दे देंगे होम बायर्स को और डेवलपर को under section 50C and section 43A of the income tax act 1961, जहां पर जो एक वेरिएशन की रेंज है दोस्तों एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस की और stamp duty वैल्यू की, उस रेंज को जो पहले 5% थी फिर उसको 10% किया गया 1/4/2020 से, उसको अब भारत सरकार 12 नवंबर 2020 से बढ़ा करके 20% करने जा रही है। तो ये 20% करने से सर हमें किस प्रकार से बेनिफिट होगा, वो बेनिफिट मैं आपके सामने एक उदाहरण के थ्रू रखता हूं। जैसे हाउ इट वर्क्स, इस उदाहरण को देखिएगा सर, मैं तीन सिनारियो आपके सामने रखना हूं, सिनारियो 1, सिनारियो 2, सिनारियो 3। मान लीजिए दोस्तों एक बिल्डर ने 50 लाख रुपए में कोई फ्लैट बेचा जिसकी stamp duty वैल्यू 60 लाख रुपए थी, यानी अगर ये मान लिया जाए कि सर्किल रेट या stamp duty रेट तो उस फ्लैट की ज्यादा है और बिल्डर ने उसे 50 लाख रुपए में ही बेच दिया, तो ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों section 43 CA of income tax act ये बोलता था कि हम तो सर मिनिमम उसको stamp duty वैल्यू पर टैक्स करेंगे, यानी उस बिल्डर को सर 10 लाख रुपए की जो नोशनल वैल्यू है उस पर टैक्स देना पड़ता। इसी प्रकार से क्योंकि आप बायर ऑफ फ्लैट हैं, यानी जो बायर है जिसने कंजम्पशन के लिए, जिसने अपने रहने के लिए वो पर्टिकुलर फ्लैट खरीदा है, उसको भी सर 10 लाख रुपए की वैल्यू के ऊपर टैक्स देना पड़ता। तो ये जो अमेंडमेंट आ रहा है सर, इस अमेंडमेंट के थ्रू बिल्डर और बायर दोनों में से किसी को भी टैक्सेशन नहीं आएगा। यानी मैसेज ये है, सीधे सीधे बोलूं तो, कि अगर आप जो प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं जो एक रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है और उस रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी की डीएलसी यानी circle value अगर उससे कम पर आपने प्रॉपर्टी खरीदा है और आपका एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस से stamp duty वैल्यू 20% की रेंज के अंदर है, यानी एक्चुअल ट्रांजैक्शन वैल्यू से stamp duty 20% वैल्यू तक भी ज्यादा है, तो भी भारत सरकार आपके इस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में आपके ऊपर कोई notional taxation as a builder और एज अ होम बायर नहीं लगाएगी। ये एक रिलैक्सेशन है। इसी को सर अगर मैं सिनेरियो 2 के रूप में आपके साथ में रखूं कि मान लीजिए मैं ये कहता हूं कि 40 लाख रुपए में एक फ्लैट मैंने बिल्डर से खरीदा जिसकी stamp duty वैल्यू 52 लाख है। अब 40 लाख का 20% हुआ सर 8 लाख। अगर 48 लाख भी stamp duty वैल्यू होती तो मेरे ऊपर कोई टैक्सेशन नहीं आता, क्योंकि यहां पर वेरिएशन 20% से ज्यादा है तो सर अब पूरे के पूरे 12 लाख रुपए बिल्डर के हाथ में भी जोड़े जाएंगे और बायर के हाथ में भी जोड़े जाएंगे। और एक थर्ड सिनेरियो देखिए सर कि stamp duty वैल्यू प्रॉपर्टी की 55 लाख है, लेकिन हम वास्तव में उससे भी ज्यादा पर उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को खरीद रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों ना तो बिल्डर के हाथ में पहले कोई टैक्सेशन आता था, ना बायर के हाथ में पहले कोई एक्स्ट्रा अमाउंट का टैक्सेशन आता था, ना ही अब कोई प्रकार का टैक्सेशन यहां पर आएगा। तो ये जो भारत सरकार सर बेनिफिट देने जा रही है, इसके दो बेनिफिशियरी होंगे प्रोबेबली, एक तो होम बायर्स और एक रियल एस्टेट डेवलपर। यानी अगर आप अपने रहने के लिए मकान खरीद रहे हैं या आप रियल एस्टेट डेवलपर हैं तो ये दो पार्टी सर इस पर्टिकुलर पॉलिसी डिसीजन से बेनिफिटेड होंगी। अब मैं आता हूं दोस्तों what are the important conditions के इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है जो आपको सेटिस्फाई करनी है इस 20% रूल के लिए। The property should be residential only. अभी जो भारत सरकार ने घोषणा करी है कल वित्त मंत्री ने, अभी इस पर पूरी गाइडलाइंस आनी बाकी है, वो मैं फिर आपके सामने किसी वीडियो के थ्रू लाऊंगा। लेकिन अभी के लिए कहा है कि सर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी होनी चाहिए। मेरी ओपिनियन में वो हाउस भी हो सकती है, लैंड भी हो सकती है। This scheme is applicable only for primary sales. अब प्राइमरी सेल्स क्या है सर, जरा इसको समझते हैं। यानी मैं बिल्डर के पास में प्रॉपर्टी खरीदने गया तो वो पहली बार उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का बेचान इस प्राइमरी सेल। मान लीजिए मैंने ऑलरेडी बिल्डर से फ्लैट खरीद रखा है, अब मैं मेरे किसी मित्र को वो पर्टिकुलर फ्लैट बेचने जा रहा हूं और stamp duty वैल्यू से जो वेरिएशन आ रहा है वो वेरिएशन 20% के अंदर अंदर है। अगर 10% तक का वेरिएशन है तो, तो सर टैक्सेशन नहीं आएगा क्योंकि प्रीवियस रूल लागू होगा। लेकिन मान लीजिए मैं अपने मित्र को कोई अपनी प्रॉपर्टी 10% से ज्यादा के वेरिएशन पर बेच रहा हूं, यानी stamp duty वैल्यू जो उस प्रॉपर्टी की है वो एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस के 10% से ज्यादा वेराई कर रही है, तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों फिर मुझे एक्स्ट्रा जो stamp duty वैल्यू का डिफरेंस आ रहा है उस पर tax liability as a sale consideration मानते हुए देनी पड़ सकती है, और मेरे मित्र को भी क्योंकि वो फ्लैट stamp duty वैल्यू से सस्ता मिल रहा है उसको भी वो टैक्स देना पड़ सकता है। तो प्राइमरी सेल पर ही केवल ये पर्टिकुलर बेनिफिट मिलेगा। प्राइमरी सेल की और परिभाषा आने वाले टाइम में आ सकती है जिसको मैं क्लियर करूंगा। Value of property should be up to rupees two crore, यानी अगर दो करोड़ से ज़्यादा की प्रॉपर्टी है तो दोस्तों ये बेनिफिट ट्वेंटी परसेंट वेरिएशन का नहीं मिलेगा, पर हाँ मेरी ओपिनियन में वहां पर दस परसेंट वाला बेनिफिट पूर्व की भांति मिलता रहेगा। और ये जो ट्रांजैक्शन है वो बारह नवंबर दो हज़ार बीस से तीस जून दो हज़ार इक्कीस के बीच में हो जाना चाहिए, ऐसा भी घोषणा कल की माननीय वित्त मंत्री महोदय की घोषणा में की गई है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो का तत्व यह है कि अगर आपको कोई प्रॉपर्टी बिल्डर से stamp duty वैल्यू से कम पर यानी सर्किल रेट से कम पर मिल रही है, और मैं ऐसी मान्यता रखता हूं या मैं ऐसी शुभेच्छा रखता हूं, रादर दिवाली के मौके पर अपनी ओर से शुभकामना दे सकता हूं कि अगर प्रॉपर्टी आप खरीदने जाएं तो आपको मिनिमम प्राइस पर मिले। अब मिनिमम प्राइस का मतलब क्या है? अगर वो मिनिमम प्राइस आपको stamp duty वैल्यू से कम है और आपका एक्चुअल ट्रांजैक्शन प्राइस से stamp duty वैल्यू बीस परसेंट की रेंज में भी आ रही है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको डिफरेंस वैल्यू के लिए कोई इनकम टैक्स नहीं लगा सकता। तो सर ये एक पर्टिकुलर बेनिफिट आपको तभी मिलेगा, जैसा कि भारत सरकार ने अपेक्षित रूप से बोला है कि कब, जब आप सर्किल रेट से कम के ऊपर कोई पर्टिकुलर प्रॉपर्टी परचेज करते हैं। यानी अगर सर्किल रेट से ज्यादा पर प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं या कोई प्रॉपर्टी है जिसकी मार्केट वैल्यू सर्किल रेट से ज्यादा है, तो उस परिस्थिति में सर किसी प्रकार का कोई बेनिफिट यहां पर नहीं मिलेगा। तो इन्हीं पर्टिकुलर शब्दों के साथ सर मैं आज की इस वीडियो को यहां समाप्त करता हूं। मैं आशा करता हूं कि जनता जनार्दन को इस पर्टिकुलर स्कीम का जो भारत सरकार ला रही है, बिल्डर से सस्ते आवासीय परियोजनाओं के रूप में कोई बेनिफिट मिले, और इसी शुभेच्छा के साथ आज के लिए यहां समाप्त करता हूं। अगेन एक बार दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you very much. जय हिंद।